शाह परिवार की चिकचिक के चलते Anupamaa अपने देवता समान पति को खोने के करीब है। अनुज कपाड़िया ने अपनी अनु को लाख समझाया कि शाह परिवार को तवज्जो देने के साथ साथ अपने परिवार पर भी ध्यान दे, लेकिन वह नहीं समझी। नतीजा यह हुआ कि अपने सुपर वुमेन बनने के चक्कर में अपने पति और बेटी का दिल तोड़ दिया। अब अपकमिंग एपिसोड में देखेंगे कि कैसे अनुज शाह परिवार के सामने Anupamaa को अल्टीमेटम देगा। Anupamaa के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि बाबूजी के नहीं मिलने पर लीला पूरा घर सिर पर उठा लेती है। वह घर पर इतना बड़ा तमाशा खड़ा कर देती है कि अनुज और पूरा कपाड़िया परिवार टेंशन में आ जाएगा। उधर वनराज को भी फोन करके इमोशनल ड्रामा दिखाएगी, जिसके बाद वह भी सब कुछ छोड़कर दौड़ा दौड़ा अहमदाबाद चला आएगा। अनुज कपाड़िया बाबूजी को पुलिस की गुमशुदगी के बारे में बताएगा और वह परिवार खुद भी बाबूजी को ढूंढने निकलेगा। उनके कहीं नहीं मिलने पर सब घर वापस आ जाएंगे और यहाँ पर बा की बेवकूफ़ी भरी बातें सुनकर वनराज भड़क जाएगा और अनुज कपाड़िया का कॉलर पकड़ लेगा, जिसके बाद अनुज भड़क जाएगा और अपना गुस्सा जाहिर करते हुए Anupamaa से वो बात कहेगा जो शायद अनु कभी भी नहीं सुनना चाहेगी। अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि अनुज कपाड़िया अपनी पत्नी से कहेगा कि इतनी लड़ाई तो किसी जंग में नहीं होती है जितनी इस घर में। आज से मुझे अपनी गृहस्थी, अपना घर संभालना है, दूसरों का नहीं। अनुज कपाड़िया अनु से कहेंगे कि अनुज, मैं तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूं, लेकिन ये फैमिली और इनकी परेशानियां मेरी नहीं हैं। अनुज अपनी पत्नी से कहेगा कि अगर नए साल में भी ऐसा चलता रहा तो छोटी अनु दूर हो जाएगी और शायद मैं भी। तो क्या अनुज कपाड़िया Anupamaa को तलाक देने के बारे में सोच रहा है? आखिर उसने ऐसी बात क्यों कही, यह तो अगले एपिसोड में पता चलेगा। आपका क्या कहना है इस स्टोरी पर कमेंट कर हमें जरूर बताएं। टीवी दुनिया के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए ABV INDIA NEWS।